हेलो जडेंट्स आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मैट्स बाई जीतंदर कुमार में स्वागत है आज हम पढ़ेंगे सी ओफ इरोड़ोथनीज इसमें हम सीखेंगे एक से हंड़र तक की जो हमारे प्राइम नंबर से उनको कैसे निकाल सकते हैं तो सी ओफ नंबी अगिविन इंटीजर एं हमें कोई गिविन इंटीजर दिया देन वी कंस्ट्रक्टे टेबल तब हमें एक टेबल बनाएंगे ओफ प्राइम नोट अक्सी ठीक है नोट अक्सीडिंग एं विद्धी हैल्पोफ दा थोरम ओफ एंजे प्राइम इफ इस नोट Maneis we explain this by taking an equal to 100 as follows तो हम एक हम्ण इक वर्पन रेका है यानिक है अंडडर तक के हम प्राइम नंबर निकालेंगे कों से में निकालेंगे और समय इस में तो चलिए देखिए कैसे निक्स में सबसे पहले सबसे पहले हमारे पास जो प्राइम नंबर है वह कौन रिव तू है को 2 को सबसे पहले आप मार्क कर दीजिए इस तरीके से मार्क कर दीजि और 2 के जितने भी ठीके 2 से जो भी divisible है उनको cut कर दीजिए जो भी 2 के पाड़े में आते हूँ उनको सबको cut कर दीजिए ठीके 4 आएगा 6 आएगा 8 आएगा 10 आएगा तो दो के पाड़े में जो भी आएगा उनको सबको cut कर दीजी छीके तो ये जो नंबर 2 से कैसे हैं divisible हैं उनको सबको cut दीजी चलिये भी है इनको सब नंबर को हमने cancel out कर दिया ये छीके 2 से जितने भी divisible हैं उनको cut कर दीजी इसके बाद इसके बाद जो प्राइम नंबर आएगा चलो पहले इनको कट कर देते हैं हमें निकालने प्राइम नंबर्स ठीक है 100 तक कि जितने भी प्राइम नंबर्स है वो बताने कितने हैं तो c of erosinies method से निकालेंगे हम एक से 100 तक के जो प्राइम नंबर्स हैं वो कौन कौन प्राइम नंबर्स हैं जो दो से कट जाएंगे उनको सबको क्या कर दीजी क्रोस आउट कर दीजी यहां से इसके बाद जो प्राइम नंबर्स हमारा कौन है 3 3 को मार कर दीजी वो 3 से divisible जितने भी elements है ठीक है उनको सबको क्या कर दीजी कट कर दीजी ठीक है 3 से अब जो 3 का square आएगा वैसे वो 9 होता है 3 का square वैसे कितना होता है वो 9 होता है तो जितने भी elements होंगी वो 9 से start होंगी उससे पहले कोई भी हमारा उससे पहले कोई भी हमारा 3 से divisible वैसे तो नहीं है इसमें ठीक है तो 3 का square 9 से जो भी 3 से कटेंगी सबको उनको क्रोस कर दीजी काट दीजी तो यह 3 से कट जाएगा ठीक है 15 कट जाएगा और 15 के बाद 21 वे 3 से यह भी divisible होगा 3 से कट जाएगा इसमें तीन से तो नहीं कटेंगा यह देखना 3 से नहीं कटेंगा तो चलिए इसके बाद देखिए 3 से कौन कौन कट जाएगा इसमें 3 से देखिए यह देकना कट जाएगा नहीं कटेंगा 3 से ठीक है विसे 3 से यह देखिए वो संख्याईं कटती जिनका सम भी 3 से कटता है जैसे मालिया 6-3 है इन दोनों को जोड़ेंगी तो कितना हैगा 9 इनका सम 3 से कटेगा तो वो संख्या 3 से कटती है यह बात आप जानते होंगे वे 6-3-9 ठीके 6-5-11 नहीं कटेगा और 13 नहीं कटेगा ठीके यह बताना 15 15 तो कट जाएगा और वैसे भी देखी यह कट जाएगा 3 से ठीके 3 से जो भी संख्या एकट जाएगी 7 और 1-8 नहीं कटेगा 7-3-10 7-5-12, कट जाएगा नथ 12 तीन से कट जाएगा तो यहीं संख्या भी कटेगी जिन संख्याओं का योगफल 3 से कट जाएगा ऐसे दोसे कड़े गाथ 7 Excel 12 नहीं कड़ेगा ठीकर यह बज़ जाएगा solare ही कड़ेगा ही इलिए ठीकर लोग बिल्कुन कड़ेगा तो यह तीन कड़ेगा यह गॉद ओर इलिगे और धुल ने चैनरे तैंसे बिल्कुन कड़ेगा 8-3-11 तो नहीं कड़ेगा 8-5-12 तो 3 से कड़ेगा 8-5-13 तीन से नहीं कड़ेगा 8-5-13 उती न और ठीके 15 ये कड़ जाएगा ये कड़ जाएगा किस से 3 से इसको ज़रा जोड़ के देखना ठीके तो ये तो ये सत्रे आएंगे सत्रे तो नहीं कटता, तीन से दस नहीं कटता, बारे तो यह कट जाएगा तीन से कट जाएगा, इसको इसको जोड़ना, जोदे तो नहीं कटेगा ठीक है, यह सोले आजाएगा सोले भी ठीक है, कितना आजाएगा यह सोले आजाएगा, ठीक है तो 16 भी कट थोड़ी जाएगा ही ठीक है ना ठीक है क्योंकि यह 97 होता है उनको यदि हम सम कड़ते हैं 97 कितना था है 97 क्योंकि यह आएगा किसके बराबर 16 और 16 तो नहीं कड़ेगा 9-9-18 कड़ जाएगा भी है यह तो 3 से तो यह हमने वो संख्याएं काड़ दी जो 3 के भाड़े में आएगी 3 से कैसी होगी जो कड़ जाएगी अब इसके बाद 4 तो कड़ चुगा उसको मत देखिए इसके बाद आएए 5 है 5 को इस तरीके से मार्क करिए 5 को इस तरीके से मार्क करिए अब जो 5 से डिविजेबल हैं सारी संख्याएं जो 5 से कड़ जाएंगी उनको सब को काड़ दीजी तो वो संख्या वैसे 5 की स्कॉार से आगे मिलेंगी वो संख्या कहा मिलेंगी आपको 5 का स्कॉार करकर देखो कितना आएगा 25 तो वो 5 से आगे मिलेंगी उनको सबको काड़ दीजी ठीक है अब ये कट जाएगा 35 कट जाएगा 5 से जो कटेंगे हो सब उनको काड़ दीजी 5 से ये वाले तो सब कटी जाएंगे ये तो 5 से ठीक है और 5 से कटने वाले उधर सारे उल्डेडी कट चुके देखिए जिनके बाद में 5 ये 0 आ रहा हो वो संख्याएं 33 लो गई ठीक है इसके बाद 6 तो ओल्डेडी कटा हुआ है 6 से आगे बढ़िए 6 से आगे बढ़िए 7 ठीक है जो 7 से कट जाएंगे उनको देखिए उनको साथ सकती 7 का स्क्वार क्या होता है 9 नंचस होता है 9 से आगे देखिए उससे पहले तो कोई संख्या नह साथ से बताइए कौन कट जाएगा साथ सत्य नंचस ठीक है और साथ अठेक इतना हो जाएगा 56 देखो 56 तो ओल्डेडी कटा हुआ है ठीक है तो कहां से देखते हैं साथ का स्क्वार करके देख लिए 9 से आगे मिलेंगी जो भी संख्या मिलेंगी तो यह भी हमने कौन काट इत्यावन तो साथ से नहीं कटेगा यह भी नहीं कटेगा साथ से देखी कौन कट जाएगा 77 कट जाएगा साथ से कौन कट जाएगा 77 और देखी साथ से कौन कट जाएगा भी या साथ से और 84 तो अल्डेडी कट गया ही और देखी साथ से कौन कट जाएगा साथ से नहीं कट जाएगा ये भी नहीं कट जाएगा ये भी अब यह देखी, साथ से कड़ जाएगा क्या नहीं कटेगा ये भी, ठीके तो इसके बाद इसके बाद जो आएंगे ये तो अरेड़ी कड़ चुके हैं ठीके, अब ये 11 पाईए, 11 का स्कॉार देखिए 11 का स्कॉार कितना होता है 12 होता है न तो 121 के बाद के देखने हैं, 121 तक तो है यह नहीं, अब जो भी संख्या बची एक से 100 तक की वो सारी कैसी बचेंगे हमारी prime numbers बचेंगे, ठीक है, तो लिखें देंगे, the prime numbers, ठीक है, one से लेके 100 तक, the prime numbers, ठीक है, 1 to 100 are the prime numbers the prime numbers from कहा से from 1 to 100 और जो नहीं कटे हुए उनको लिख दीजी तो कौन-कौन एक तो 2 2 के बाद 3, 3 के बाद 5 5 के बाद 7, 11 13 17 19 ठीके 23 29 29 29 31 तो लिख देंगे इनको सब को है ना 31 जो भी अनमार्क्ड हैं वो सब कैसे numbers हैं हमारे prime numbers हैं तो देखिए अच्छा method है ही तो असानी से हम निकाल सकते हैं कौन-कौन हमारे prime numbers बचे ठीक है तो यह सारे लिख देना वन्च लिखे 100 तर तो कहीं तक भी निकाल सकते हैं इनको ठीक है इस method से तो इस method को भी आप लोग note कर लीजए एक्या वन भी बिना 3 से कर जाता तो एक्या वन को भी अक्रोस करना एक्या वन भी 3 से कर जाएगा और यह 7 से कर जाता यह be यह क्रोस हो जाएगे तो जो बाकी number बचेंगे ठीक है तो वो number हमारे यह सभी numbers कैसे होंगे, prime numbers होंगे, जो भी numbers बचके, तो यह सारे numbers कैसे हैं हमारे prime numbers, ठीक है, तो चलिए, बना लीजे और करिए इसको, चलिए, अब हम पढ़ेंगे, gold wedge conjunction, चलिए, पढ़िए, gold wedge conductor, every number, every even number can be written as the sum of two numbers that either primes or one, कोई भी हमारे पास कैसा number है, even number है, तो उसको योगफल के रोप में लिखा जा सकता है, या तो वो prime होंगे, या वो क्या होंगे, one होंगे, जड़ा example से समझे, एक्जाम्पल समझे, यह थी हमारे पास कोई number क्या है 2 है तो उसको हम देखिए क्या लिख सकते है कोई number यह हमारे पास कैसा number है even number कोई 2 number है तो या तो वो ठीक है, बही example में मैंने 2 को लिखा, every number जो भी हमारे पास even number है वो sum के रोप में लिखा जा सकता है या तो 1 आएगा या prime जिसे 2 है तो 2 को भी 1 प्लस 1 लिख सकते हैं या तो sum होगा किसका? prime numbers का होगा या किसका होगा? 1 का होगा तो ये तो sum आया किसका? 1 और 1 का ऐसी कोई मैंने even number ले लिया 4 ले लिया तो 4 को क्या लिख सकते हैं? 2 प्लस 2 लिख सकते हैं 2 भी कैसा number है हमारा? Prime number है और ये 2 भी कैसा number है? Prime number है और ये भी लिख सकते हैं या क्या भी लिख सकते हैं? 1 प्लस 3 भी लिख सकते हैं दोनों ठीक है? या तो 1 आएगा या क्या आएगा? Prime आएगा इसी तरीके से 6 को बताईए क्या लिख सकते हैं 6 भी हमारा कैसा नंबर है यह भी नंबर है तो 6 को हम 1 प्लस 5 लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं 1 प्लस 5 तो दोनों ही नंबर कैसे हैं हमारे दोनों ही नंबर हमारे प्राइम नंबर से एभाज्य संख्याएं है या 3 प्लस 3 भी तो लिख सकते हैं क्या भी लिख सकते हैं 3 प्लस 3 ये भी कैसे संख्याएं है एभाज्य है ये कह राइसमें यदि कोई भी हमारे पास कैसा नंबर है even number है तो हम उनको योगफल के रूप में लिख सकते हैं किनके योगफल के रूप में लिख सकते हैं ठीक है, prime numbers के योगफल के रूप में लिख सकते हैं या तो prime होंगे या क्या होगा 1 आ सकता है, ठीक है अभी कोई prime number हमने 8 ले लिया 8 ले लिए तो क्या लिख सकते हैं 5 प्लस 3 लिख सकते हैं दोनों ही नंबर कैसे हैं 5 और 3 प्राइम नंबर से हैं ठीक है और देखिए और क्या लिख सकते हैं इसको 5 प्लस 3 3 प्लस 5 वो तो ही की बात है और 10 को बताईए क्या लिख सकते हैं 10 को तो यह 5 प्लस 5 लिख सकते हैं 10 को क्या लिख सकते हैं 5 प्लस 5 किसी तरीके से यदि 12 को देखा जाए नहीं 5 तो नहीं आएगा, ठीक है, 7 प्लस 7 लिख सकते हैं, 7 और 7 दोने ही कैसे नंबर है हमारे, प्राइम नंबर से हैं, ठीक है, तो यह इस को आप याद रखिए, और यह एक्जामपल नोट कर लिजी, ठीक है, चलिए इसमें बाकी कल कराऊंगा मैं,